आईए बच्चों, आज हम सिती कद्य खंड से सेकिंड चैप्टर करते हैं बाल गोविंद भगत आप अपनी बुक के अंदर निकाल करके इस चैप्टर को रीड कर सकते हैं तो मैं सबसे पहले जब चैप्टर शुरू करते हैं तो उसका लेखक परीचे करना जरूरी होता है अब मैं वही कराने जा रहे हूँ तो देखी क्या है बाल गोविंद भगत चैप्टर के लेखक का नाम है राम रेक्स बैनिपुरी क्या नाम है राम रेक्स बैनिपुरी रामरक्स बैनिपुरी का जनम 1902 में बिहार राज्य में मुझुफर के बैनिपुर गाउं में हुआ था बच्पन से ही वे दुखी थे बच्पन में ही उनके माता पिता का देहान दो गया था तो उनका पालन पोशन उनकी मोसी के दवरा किया गरा था उन्होंने अनेक कठिनाया सही और मुश्किल से वो दस्वी कक्षा ही उतीरन कर पाए 1920 में वे ऐसा योग आंदोलन के समय में कई बार जेल यातरा भी गए अलपायू में ही उनकी रचनाएं पतर-पत्रीकाओं में आने लगी थी उनके दवरा कई रचनाएं लिखी गई जैसे तरुन भारत, किशान, मितर, बालक, युवक, करमवीर, आदी ये रामरक्ष बेनिपुरी थे इनका देहान 1968 में हो गया तो बिटा क्या बताया गया इसके अंदर रामरक्ष बेनिपुरी का जनम 1902 में बिहार के मुझफरपुर जिले के बेनिपुर गाओं में हुआ बच्पन में ही उनके माबाप का देहान्त हो गया उनका जीवन दुखों से भरा हुआ था मुश्किल से वो दस्वी कक्षा तक की पढ़ाई कर पाए ऐसा योगांदोलन में भी उन्होंने अपना योगदान दिया देश की आजादी के लिए कई बार जेल भी गए ये सब बाते आपको समझ आ गई होंगी और उनका देहान 1968 में हुआ तो ये चीज़ें जरूरी होती है ये आपको समझ आ गई अब उनके सहित्य की क्यावी सेस्ता है थोड़ा सा मैं ये भी बता देती हूं रामरक्स बेनिपुरी सवतंतरता से नानी भी थे इसलिए वो कई बार जेल में गए थे उनकी रचनाओं में देश की आजादी का सवर सुनाई देता है इन रचनाओं में बाल सुलब जिग्याक्सा के दर्शन भी हो जाते हैं जो रामरक्स बेनिपुरी थे उनकी भासा खड़ी बोली है उसके अंदर तत्सम सब्दों का परियोग भी मिलता है तो भासा भी आपको समझा गई और कुछ रचनाओं भी पता चल गई उनका जीवन परिचे भी उनकी मर्तु का भी पता चल गया तो ये था जीवन परिचे अब हम अगली वीडियो में इसके चैप्टर के बारे में करते हैं कि बाल गोविन भगत कौन थे कैसे थे राम रेक्स बेने पुरी उनके बारे में क्या बताना चाहते हैं ठीक है बिटा इसको अच्छे से पढ़ना याद करना